नमस्कार दोस्तों, मैं PUSHPENDRA SINGH आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज की प्री रिकॉर्डेड वीडियो के अंदर। इसके अंदर bitcoin की बात करेंगे और साथ के साथ ऑल्ट की बात करेंगे। डिस्क्लेमर के साथ में वीडियो स्टार्ट करते हैं। Cryptocurrency subject to market risk, इसके अंदर प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, हमेशा खुद की रिसर्च जरूर करें। सीधे चलते हैं ब्राउजर के ऊपर बिना किसी देरी के। यहाँ पर जब मैं आप सभी के साथ में ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं thirty nine thousand five hundred sixty seven dollar bitcoin का प्राइस चल रहा है। और कल हमने यहाँ पर क्या है कि bitcoin का एनालिसिस किया था, काफ़ी डिटेल एनालिसिस किया था और यहाँ पर हमने डंप की बात करी थी। तो थोड़ा सा यहाँ पर रिकैप करते हुए आगे की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट पॉसिबल मूव क्या हो सकता है।
जब भी यहाँ से रिजेक्शन मिला है वो रिजेक्शन यहाँ से बड़ा ही मिला है। अभी भी आप यहाँ पर देख सकते हैं thirty nine thousand eight hundred eighty के आसपास तक भी प्राइस यहाँ पर आ चुका है और कहीं ना कहीं यहाँ पर हो सकता है कि ये यहाँ पर थोड़ी बहुत देर में इस एरिया को भी यहाँ पर हिट करके ऊपर की तरफ यहाँ से बाउंस बैक मिले। और जो ये ये एरिया है यहाँ पर हमें लास्ट टाइम भी यहाँ से सब बाउंस बैक मिला था। यहाँ पर हमें लास्ट टाइम यहाँ पर ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल को बाउंस बैक देखने को मिला। साथ ही साथ एक विक बनी यहाँ पर अब से सेवनटीन अप्रैल को भी, वहाँ भी प्राइस क्या है कि लगभग काफ़ी डाउन देखने को मिल गया, लेकिन यहाँ से एक रिकवरी मिली और रिकवरी अच्छी खासी रिकवरी थी जिसके अंदर प्राइस ने यहाँ पर ऊपर की तरफ पंप किया प्राइस ने। और जो ये प्राइस था यहाँ पर लगभग forty two thousand nine hundred forty seven के आसपास पहुँच गया। तो अभी यहाँ पर देखते हैं कि एक और विक बनेगी तो हो सकता है कि प्राइस यहाँ पर नीचे की तरफ thirty nine thousand two hundred three hundred वाले एरिया के अंदर आ जाए और फिर यहाँ से हमें बाउंस बैक देखने को मिले।
तो यहाँ से आपको एक क्लियर पिक्चर मिल गई होगी कि पर बात करी थी 39 वाले एरिया के अंदर, और इस एरिया के अंदर लगभग क्या है कि यहाँ पर प्राइस हिट कर चुका है। और अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉसिबल मूव क्या हो सकता है, थोड़ा सा क्या है कि इसके बारे में यहाँ पर बात करते हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ जो हमने यहाँ पर कल एनालिसिस करी थी कि जब जब यहाँ से रिजेक्शन मिला है वो काफ़ी बड़ा रिजेक्शन मिला है। कल जब प्राइस जब मैं एनालिसिस कर रहा था thirty nine thousand nine hundred, nine hundred fifty और उसी टाइम इसने फोर्टी ब्रेक किया था। तो फोर्टी ब्रेक होने के बाद में सीधा यहाँ पर क्या है कि जो प्राइस था thirty nine thousand two hundred के आसपास यहाँ पर हो गया। Let me remove all the driving. तो यहाँ पर आपको क्लियर पिक्चर यहाँ पर आपको एक दिखेगी कि यहाँ पर हमें bounce back, previous bounce back कहाँ से मिले, ये thirty nine thousand two hundred thirty three से मिला है, फिर यहाँ पर thirty nine thousand two hundred thirty से मिला है, फिर यहाँ पर thirty nine thousand five hundred seventy four से मिला है, और फिर हमें यहाँ पर एक विक लगी है, विक को काउंट नहीं करते और नीचे की तरफ चलते हैं thirty eight thousand nine hundred thirty six से मिला है। अगर हम यहाँ पर तीनों का एक एवरेज भी जोड़ दें और यहाँ पर अगर हम लास्ट यहाँ पर एक बड़ी रैली की भी बात करें तो लगभग क्या है कि ये प्राइस यहाँ पर हमारा नीचे की तरफ इसको लेके चलते हैं और thirty nine thousand one hundred seventy seven आता है। और यहाँ पर पहला पॉइंट ये था रिकवरी का, दूसरा पॉइंट यहाँ पर ये था रिकवरी का, तीसरा पॉइंट यहाँ से ऊपर की तरफ था और फिर यहाँ से रिकवर हुआ था, ये विक लगी थी थर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड की। और यहाँ पर भी हो सकता है एक और विक लग के और यहाँ पर प्राइस ऊपर की तरफ जाए। जब ये यहाँ पर प्राइस गया था एटीन अप्रैल को थर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास, और यहाँ से जब बम्प हुआ था तो एक बड़ी रैली थी जिसके अंदर प्राइस ने फोर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर के आसपास प्राइस हिट कर दिया।
और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस के बारे में मैं पहले पहले ही बता चुका हूँ। तो अभी यहाँ पर पॉसिबिलिटी क्या है, एक तो वीकेंड है और वीकेंड के अंदर थोड़ा सा वॉल्यूम कम रहता है, तो यहाँ पर जैसे एक पहले वीक लगी थी जिस वीक के अंदर क्या है कि काफ़ी लोग यहाँ पर, हमारा भी खुद का ऐसा हिट हो गया था, तो हो सकता है एक वीक यहाँ पर नीचे की तरफ लग के और यहाँ पर प्राइस ऊपर की तरफ बाउंस बैक करे, और जब बाउंस बैक होगा वो बड़ा ही बाउंस बैक होगा। तो थोड़ा सा क्या है कि इस पर्टिकुलर जो लाइन है यहाँ पर, जो पर्टिकुलर यहाँ पर आप कह सकते हो सपोर्ट है, इस पर थोड़ा सा नज़र बना के रखनी है। और मैं भी यहाँ पर दो तीन कैंडल का और वेट कर रहा हूँ, और यहाँ पर एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी भी बन सकती है, और थोड़ा सा लॉन्ग जो अपॉर्चुनिटी आपकी बार थोड़ी नीचे से बनानी है। पहले हमने थोड़ी ऊपर से बनाई थी, थर्टी नाइन से बनाई थी और प्राइस हो गया था thirty eight thousand five hundred. अब की बार क्या है कि दो पार्ट में इसको बनानी है, एक पहली यहाँ पर बनाओ थर्टी नाइन के आसपास और thirty nine thousand three hundred के आसपास, दूसरी यहाँ पर बनानी है हमें थर्टी नाइन के आसपास, तीसरी बनानी है thirty eight thousand five hundred के ऊपर, और इससे नीचे फिर यहाँ पर एस एल लेके ही चलने में फ़ायदा है। और इसको एक बार में नहीं बनाना, इसको क्या है दो तीन पार्ट के अंदर बनाना है। तो यहाँ पर जो हमारी एवरेज बाइंग होगी वो लगभग यहाँ पर thirty eight thousand eight hundred nine hundred के आसपास होगी, और मुझे लगता है कि यहाँ से हम एक बाउंस बैक तो लेंगे ही। अब इसका इम्पैक्ट ऑल्ट के ऊपर यहाँ पर आप क्लियर कट देख सकते हो, सारे सारे जो ऑल्ट कॉइन हैं, जितने भी मेजर ऑल्ट कॉइन हैं, सबके ऊपर यहाँ पर इम्पैक्ट है। ethereum भी यहाँ पर थ्री थाउजेंड डॉलर के नीचे आ चुका है, two thousand nine hundred sixty ethereum का प्राइस चल रहा है इस time. Soul one hundred one dollar के आसपास आ चुका है। लूना लूना यहाँ पर नाइन्टी थ्री के आसपास आ चुका है। जो लूना है यहाँ पर लूना के अंदर अगर ये 85, 86 आपको देखने को मिलता है, एक एंट्री बन सकती है। ethereum यहाँ पर 2850 के आसपास देखने को मिलता है या 2900 भी देखने को मिलता है, तो यहाँ पर एक एंट्री बनती है। लास्ट टाइम 2900 के आसपास प्राइस गया था, उसके बाद में 3120 के आसपास तक इसने हिट मारा था, एक अच्छा खासा पंप हमें देखने को मिला था। यहाँ पर लिंक के ऊपर मेरी नज़र है, इन कॉइन के ऊपर मैं यहाँ पर नज़र बना के चल रहा हूँ। और बाकी थोड़ा सा क्या है कि यहाँ पर पेशेंस रखने वाली बात है, वॉच करने वाली बात है इस मार्केट को, क्योंकि अभी यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क लेवल यहाँ पर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो थोड़ा सा मैं यही कहूँगा कि काफ़ी यहाँ पर ईमेल आ रहे थे, भाई एनालिसिस करो, एनालिसिस करो, जल्दी से बताओ कुछ कि मार्केट क्यों डाउन जा रहा है। तो आपको भी थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। और जो bitcoin की डोमिनेंस है वो नीचे कर रही है, और यहाँ पर bitcoin बस स्टेबिलिटी शो कर दे तो ऑल्ट यहाँ पर रुकने वाले नहीं है, ऑल्ट अच्छा परफॉर्म करेंगे। और जैसे यहाँ पर ऑल्ट ऊपर की तरफ यहाँ पर मूव होते हैं, bitcoin यहाँ पर डंप होने लगता है, पूरा पूरा यहाँ पर गेम बिगड़ जाता है। और इसी वजह से क्या है कि ना जो ऑल्ट हैं वो एक अच्छा रिजल्ट नहीं दे पा रहे हैं। तो ये थी क्विक ओवरऑल अपडेट। उम्मीद करता हूँ कि इस तरह की शॉर्ट अपडेट आपको पसंद आ रही होंगी, और पसंद आ रही है तो भाइयों लाइक बिना कहे करते रहिए, क्योंकि चाहे मार्केट डंप हो, पंप हो, कैसी भी सिचुएशन हो, ये चैनल हमेशा आपके साथ में रहता है। यहाँ पर वीडियो आपको हमेशा मिलती रहती है, कैसी भी कंडीशन हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।